PM Kisan Samman Nidhi YOjana ekyc last date kab tak hain, ये सवाल मन में आपके ज़रूर होगा। अगर आप एक किसान फैमिली से बिलोंग करते हैं और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ई के वाई सी करने की सोच रहे हैं, क्योंकि विदाउट ई के वाई सी आपकी आने वाली किस्तें नहीं भेजी जाएंगी, तो आपको ई के वाई सी करना बहुत ही मैंडेटरी है। तो इसकी लास्ट डेट क्या है और बहुत सारा कन्फ्यूजन है। अगर आप जन सेवा केंद्र जाते हैं तो इसकी ई के वाई सी में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वेबसाइट नहीं चल रही, सर्वर प्रॉब्लम्स हैं, अंगूठा नहीं लग रहा है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। तो आपको कब तक भड़बड़ाना नहीं है, वेट कब तक करना है, पूरा आखिरी डेट इसकी क्या है, लास्ट डेट क्या है, वो बताने वाला हूँ। तो बने इस वीडियो में लगातार। और मैं हूँ झागड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल helpinhindi. अगर आपने अभी तक दोस्तों helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। और एक अपडेट देना चाहूँगा, अगर आपके Aadhar card me mobile number link नहीं है तो उसका घर बैठे तरीका आ चुका है। घर बैठे आप mobile number को आधार से लिंक कर सकते हैं। उसका डिटेल मैंने इस वीडियो में बताया है, ये वीडियो वॉच कर लें। मेरे चैनल पर आएंगे तो आप वीडियो यहाँ पर मिल जाएगा, Aadhar card से mobile number कैसे लिंक करें घर बैठे, या वॉच कर सकता है। तो लास्ट डेट क्या है उसके लिए मैं आपको चलूँगा सीधा PM Kisan Samman Nidhi YOjana के ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर आप जैसे आते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले देखिएगा, रेड कलर से आपको एक इंस्ट्रक्शन यहाँ दिया हुआ है, E K Y C is mandatory for PM Kisan registered farmers, please contact nearest C S C centre for biometric authentication. तो ई के वाई सी तो सबसे पहले मैंडेटरी है, कंपलसरी है, आपको कराना ही पड़ेगा, तभी आपकी किस्तें आएंगी। और ई के वाई सी कराने के लिए अपने नज़दीकी जो जनसेवा केंद्र है, सी एस सी सेंटर, वहाँ जाना होगा। बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन मतलब अंगूठा लगाकर। Aadhaar based E K Y C through O T P authentication has been temporarily suspended. अभी तक क्या हो रहा था, आधार में अगर आपका mobile number लगा था तब भी ओ टी पी के माध्यम से ई के वाई सी हो जा रहा था, लेकिन अभी इसे कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। अब सिर्फ आप अंगूठा लगाकर ही ई के वाई सी कर पाएंगे। Deadline of eKYC for all the PM Kisan beneficiaries has been extended till 31st May two thousand two, uh, two thousand twenty-one. मतलब कि डेडलाइन है, जो आखिरी तारीख है वो 31 मई 2022 कर दी गई है। आज अभी आज 2 अप्रैल है, मतलब कि 31 मई तक आप PM Kisan Samman Nidhi YOjana की ई के वाई सी करा सकते हैं। आखिरी तारीख, अ, 31 मई 2022 रखी गई है। तो आपको भड़बड़ाने की आवश्यकता नहीं है। अभी आपके पास लगभग 1.5 से 2 महीने हैं अप्रॉक्स में, तो आप इसका विशेष ध्यान रखें। लेकिन ई के वाई सी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करा लें, अंगूठा जाकर अपने सी एस सी सेंटर पर जाकर लगा दें, जिससे आपको आने वाले भविष्य में प्रॉब्लम्स ना हो। तो लास्ट डेट पता चल गई, आपको कैसे कराना वो भी पता चल गया, सारा मेथड पता चल गया। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो comment करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। Thanks for watching.